दोस्तों, आज हम बात करेंगे उस फिल्म की जो Rajinikanth सर के फैंस के दिलों को धड़काने और थिएटर में ताली बजाने के लिए पूरी तरह से तैयार हैं। हाँ, आप सही समझे, हम बात कर रहे हैं vettaiyan the hunter की। वैसे इस फिल्म को देखने के बाद मेरे मन में सिर्फ एक ही सवाल आया, Rajinikanth सर आखिर किस ग्रह से हैं? एक तरफ सुपर कॉप, दूसरी तरफ इतना स्टाइलिश कि अगर वह चाय भी पियेंगे तो भी सिनेमा के सबसे बड़े स्टंट की तरह लगेगी। अब कहानी क्या है भाई? कहानी में हमारे सुपर कॉप Rajinikanth जी फंसे हैं क्राइम की दुनिया में, लेकिन यकीन मानिए इस फिल्म की कहानी से ज़्यादा मज़ेदार तो Rajinikanth के चश्मे पहनने और निकलने के तरीके हैं। जब भी वो विलन से लड़ते हैं ऐसा लगता है जैसे कोई कॉकरोच मार रहे हैं, बिना ज़्यादा मेहनत के स्टाइल में। अब आते हैं बाकी कलाकारों पर। अमिताभ बच्चन जी को देखकर लगता है जैसे वो ये सोच रहे हों, अब मैं भी Rajinikanth जैसे स्टाइल में चश्मा पहनूंगा। राणा दग्गुबाती का किरदार ऐसा था कि उनकी पूरी कोशिश यही थी कि कोई भी सीन चुरा ना ले जाए। और फहद फासिल, भाई उनकी एक्टिंग इतनी नेचुरल है कि लगता है वो Rajinikanth से डर नहीं रहे, सच में डरे हुए हैं। अब बात करते हैं एक्शन की। ऐसा लग रहा है जैसे डायरेक्टर ने कहा हो सुपरस्टार है, सुपर एक्शन चाहिए। हर पंच में ऐसा साउंड इफेक्ट दिया गया है जैसे आसमान फटने वाला हो। और जब Rajinikanth उछलते हैं तो लगता है जैसे गुरुत्वाकर्षण नियम ही बदल गया हो। फिल्म में डायलॉग्स ऐसे हैं जैसे मसालेदार चाट। एक डायलॉग तो ऐसा है जहां Rajinikanth कहते हैं, तुम मुझे नहीं समझ सकते, मैं तो वो हूं जो नियम नहीं मानता, नियम मेरे हिसाब से चलते हैं। मतलब Rajinikanth के लिए तो नियम भी कंफ्यूज हो जाते हैं। तो दोस्तों, अगर आप एक्शन, स्टाइल और सुपरस्टारडम का पूरा डोज चाहते हैं तो vettaiyan the hunter ज़रूर देखिए। हाँ, कुछ सीन देखकर आपको लगेगा कि भाई ये Rajinikanth ही कर सकते हैं, हम तो नहीं कर सकते। और अंत में जब फिल्म ख़त्म होती है तो यकीन मानिए थिएटर से निकलते वक्त आपको लगेगा कि आप भी सुपरस्टार हैं। तो बस दोस्तों, जाओ और इस फिल्म का मज़ा लो, क्योंकि अगर Rajinikanth सर है तो मज़ा तो खुद ब खुद आ जाता है।